बीजेपी की शिकायत के बाद चुनाव आयोग ने पश्चिम बंगाल के मुख्य निर्वाचन अधिकारी से मांगी जमीनी हालात की रिपोर्ट तलब की है। इससे पहले बीजेपी के प्रतिनिधिमंडल ने कल चुनाव आयोग से मुलाकात की थी और पश्चिम बंगाल को अति संवेदनशील राज्य घोषित किए जाने की मांग की थी। बीजेपी ने चुनाव के दौरान पश्चिम बंगाल के सभी बूथों पर अर्धसैनिक बलों की तैनाती की मांग की है। पार्टी ने चुनाव आयोग को कुछ अधिकारियों की सूची भी सौंप पर पक्षपात का आरोप लगाया है। बीजेपी का कहना है कि निष्पक्ष चुनाव के लिए ये बेहद जरूरी है। और चुनाव आयोग ने लोकसभा चुनाव की तैयारियों की समीक्षा के लिए आज राज्यों के मुख्य चुनाव अधिकारियों और पर्यवेक्षकों की एक बैठक बुलाई है। दिल्ली में होने वाली इस बैठक में चुनाव के दौरान काला धन और अन्य अवैध सामग्री के वितरण पर निगरानी के लिए तैनात अधिकारी भी हिस्सा लेंगे। बैठक की अध्यक्षता मुख्य चुनाव आयुक्त सुनील अरोड़ा करेंगे। और लोकसभा चुनाव से पहले बीजेपी पूर्वोत्तर में अपनी स्थिति मजबूत करने में जुटी हुई है। इसी कड़ी में कल बीजेपी महासचिव राम माधव ने त्रिपुरा में दो लोकसभा सीटों के लिए गठबंधन सहयोगी पीपल्स फ्रंट ऑफ त्रिपुरा के साथ सीट साझा करने को लेकर चर्चा की। राम माधव ने मुख्यमंत्री बिप्लब कुमार देव के साथ आईपीएफटी के साथ बैठक की और त्रिपुरा की दो लोकसभा सीट पर 11 और 18 अप्रैल को मतदान होना है। वहीं कांग्रेस ने उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र के लिए कल 21 लोकसभा सीटों पर उम्मीदवारों की घोषणा कर दी। इसमें सुशील कुमार शिंदे, श्री प्रकाश जायसवाल, राज बब्बर, प्रिया दत्त और संजय सिंह के नाम शामिल हैं। पार्टी ने दूसरी सूची में उत्तर प्रदेश की 16 और महाराष्ट्र की 5 सीटों पर उम्मीदवार घोषित किए हैं। उत्तर प्रदेश में कांग्रेस ने कुछ दिनों पहले ही 11 उम्मीदवार घोषित किए थे। इसी तरह कांग्रेस उत्तर प्रदेश में अब तक कुल 27 उम्मीदवार घोषित कर चुकी है। उत्तर प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष राज बब्बर मुरादाबाद से उम्मीदवार होंगे। पूर्व केंद्रीय मंत्री श्री प्रकाश जायसवाल कानपुर से चुनाव लड़ेंगे। और कर्नाटक में गठबंधन सरकार के भागीदार कांग्रेस और जनता दल सेक्युलर ने लोकसभा चुनाव में गठबंधन जारी कर रखने का फैसला किया है। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी और जेडीएस के महासचिव दानिश अली ने कल कोची में मुलाकात की और चुनावी गठबंधन पर सहमति जताई। कर्नाटक में कांग्रेस और जनता दल सेक्युलर के गठबंधन में सीटों का बंटवारा भी हो गया है। राज्य में कुल 28 लोकसभा सीटें हैं, जिनमें से 20 पर कांग्रेस और 8 सीटों पर जेडीएस चुनाव लड़ेगी।
और केंद्रीय वित्त मंत्री अरुण जेटली ने कल अपने ब्लॉग एजेंडा 2019 के तीसरे हिस्से में मोदी सरकार के पाँच साल के कार्यकाल को भ्रष्टाचार के खिलाफ टर्निंग पॉइंट करार दिया है। अरुण जेटली ने ब्लॉग में लिखा कि 2014 से पहले निवेशकों को भ्रष्टाचार को लेकर देश की छवि काफ़ी खराब थी। बैंकिंग प्रणाली की स्थिति काफ़ी नाजुक हो गई थी। देश का टैक्स बेस दुनिया में सबसे पीछे था। बिचौलियों, कर चोरी और विदेशों में संपत्ति बनाने का बोलबाला था। लेकिन साल 2014 के बाद देश में एक ईमानदार सरकार बनी, जिसने भ्रष्टाचार को खत्म करने के लिए कई कदम उठाए। अरुण जेटली ने बताया कि देश में नैतिक परिवर्तन को सुनिश्चित करने के लिए प्रधानमंत्री और उनकी सरकार ने नई कार्यप्रणाली बनाई है। इसमें कारोबारी मामलों में मंत्रियों या अधिकारियों को दखल को कम कर बाजार आधारित तंत्र के जरिए निर्णय कराने के लिए कदम उठाए गए हैं। डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के जरिए लोगों को सीधा फायदा सुनिश्चित किया गया है और जांच एजेंसियों को निष्पक्ष और पेशेवर रुख अपनाने को कहा गया है। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी आज केरल का दौरा करने वाले हैं। राहुल गांधी केरल में पार्टी के अपने अभियान की औपचारिक शुरुआत करेंगे। वो कोझिकोड में कार्यकर्ताओं की एक विशाल रैली को भी संबोधित करेंगे। और कांग्रेस की केंद्रीय चुनाव समिति की आज बैठक है। ये बैठक दिल्ली में यूपीए अध्यक्ष सोनिया गांधी के आवास पर होगी। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी आज से उत्तर प्रदेश में लोकसभा चुनाव के लिए प्रचार अभियान की शुरुआत करेंगी। वे लखनऊ से अपने प्रचार अभियान की शुरुआत करेंगी। प्रियंका गांधी के 21 मार्च तक उत्तर प्रदेश में रहने की अनुमान है।